हेलो दोस्तों, मैं Hansraj Kumawat expert nursing classes में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके लिए Bihar CHO का फ़र्स्ट शिफ्ट का जो क्वेश्चन पेपर हुआ था 27 फरवरी 2021 को, उसके क्वेश्चंस लेके आ गया हूं। जैसा कि दोस्तों अपन ने पार्ट फर्स्ट और पार्ट टू के अंदर लगभग 43 क्वेश्चन सोल्व किए थे। आज के इस वीडियो के अंदर 44 क्वेश्चन से अपन सोल्व करेंगे। और जो आपको पार्ट वन और पार्ट टू यदि आपको देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, ठीक है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, लिंक पे क्लिक करके आप जो है पार्ट वन और पार्ट टू देख सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर अपन पार्ट थ्री की बात करेंगे, जिसके अंदर क्वेश्चन नंबर 44 से आप हम आपको जो है सोल्व करवाएंगे। इसके साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जिस भी स्टूडेंट्स को जिन्होंने Bihar CHO का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम दिया हो, उसको यदि क्वेश्चंस याद हों तो आप मुझे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine zero two four three zero double seven three eight. आपको किस नंबर भेजना है दोस्तों? व्हाट्सअप नंबर पर भेजना। आपको यदि क्वेश्चन याद हो, मैं एक बार वापस से लिख देता हूँ यहाँ पे, nine zero two four three zero double seven three eight. इस नंबर पे आपको मुझे क्वेश्चन सेंड करने हैं फर्स्ट शिफ्ट के। दोस्तों मैं आपको इसलिए सेंड करने के लिए बोल रहा हूँ ताकि जैसे कि मान लीजिए आपको चार क्वेश्चन याद है, किसी को पांच क्वेश्चन याद है, इस प्रकार से यदि आप चार क्वेश्चन आप भेजेंगे, पांच क्वेश्चन और भेज कोई भेजेगा, तो इससे क्या होगा, पूरे जो 120 क्वेश्चन पूछे गए थे वो चारों सारे क्वेश्चन मेरे पास आ जाएंगे और उनका मैं पूरा का पूरा आपका पेपर बना दूंगा, तो आपको सभी को जो है इससे हेल्प हो जाएगी। इसलिए फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जिसको भी जितने भी क्वेश्चन याद हो वो इस व्हाट्सअप नंबर पर मुझे जो है मैसेज कर दें उन क्वेश्चंस को लिख करके, तो मैं आपको आंसर के साथ में उनका वीडियो तैयार कर दूंगा। इसके साथ ही बताऊं दोस्तों, पार्ट फोर जल्दी ही अपलोड किया जाएगा। जैसे अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके आपको, इसलिए क्या करना होगा, जिन्होंने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है वो वीडियो को शेयर कर देंगे, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा उनको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है उसको अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन यानी घंटी के निशान दिखाई देगा उसको ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी पार्ट फोर में आपके लिए लेके आऊँ तो इसकी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इसके साथ ही जो सेकंड शिफ्ट का पेपर है उसको भी मैं आपको जल्द ही अपलोड कर दूँगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर से। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, टाइप ऑफ हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन का कौन सा टाइप्स होते हैं हाइपरटेंशन के, तो ऑप्शन दिए गए थे आपको प्राइमरी और सेकेंडरी, ऑप्शन बी था सेकेंडरी और टर्सरी, ऑप्शन सी था प्राइमरी और टर्सरी, एंड ऑप्शन डी था प्राइमरी सेकेंडरी और टर्सरी। तो दोस्तों हाइपरटेंशन के जो टाइप्स होते हैं वो दो होते हैं, कौन से, प्राइमरी और सेकेंडरी। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर 45, बड़ा ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में इस क्वेश्चन से रिलेटेड डाउट्स था और बहुतों ने गलत भी किया होगा। और यहाँ क्वेश्चन पूछा गया था testosterone hormone is found in, यानी किसके अंदर जो है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पाया जाता है। अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने इसका आंसर मेल किया होगा, बट इसका आंसर मेल नहीं होगा। जो आपका जो टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है वो मेल और फीमेल दोनों के अंदर प्रेजेंट होता है। किसके अंदर? ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब होगा, मेल एंड फीमेल दोनों के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पाया जाता है। अब मैं आपको इसका रेशनल दे देता हूँ यहाँ पे। Testosterone is the produce by the gonads by the Leydig cell in testis in man, यानी आदमी के अंदर जो टेस्टिस है उसके अंदर जो लीडिंग सेल्स है, जो लीडिंग सेल्स के द्वारा प्रोड्यूस होता है, और जो वोमेन है उसके अंदर ओवेरीज के द्वारा, वोमेन के अंदर ओवेरीज के द्वारा और मेन के अंदर टेस्टिस के अंदर जो लीडिंग सेल है वहाँ से जो है क्या होता है, टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, मेल और फीमेल के अंदर टेस्टोस्टेरोन पाया जाता है। Testosterone is the produce by the gonads by the Leydig cells in testis in men and by the ovaries in women, although small quantities are also produced by the adrenal gland in the both sexes, यानी दोनों सेक्स के अंदर एड्रेनल ग्लैंड के द्वारा भी कुछ मात्रा में टेस्टोस्टेरोन क्या होता है, प्रोड्यूस किया जाता है। इसके साथ ही जो लीडिंग सेल्स है मेल के अंदर और फीमेल के अंदर जो ओवेरीज है वहाँ से क्या होता है, टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, मेल और फीमेल दोनों के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पाया जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 46 आपसे एग्जाम में पूछा गया था, angle of IV injection, IV injection का एंगल क्या होता है। तो दोस्तों उसमें ऑप्शन थे आपके 15 degree, option B 25 degree, option C 45 degree and option D 90 degree. इसमें हो सकता है दोस्तों ऑप्शन कुछ चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि ऑप्शन आप लोगों ने मुझे नहीं सेंड किए थे, आपने सिर्फ सिर्फ और एक क्वेश्चन ही सेंड किया था मुझे। तो यदि आपको कोई ऑप्शन याद हो तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताना। तो यहाँ पे जो दोस्तों बताना चाहूँगा कि जो आईवी इंजेक्शन का जो एंगल होता है वो कितना होता है दोस्तों, सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन बी 25 डिग्री। अब इसके अंदर आपकी रेंज के अंदर हो सकता है, यानी ये जो रेंज होती है वो 25 से लेकर के 45 डिग्री की रेंज के अंदर हो सकती है, लेकिन नॉर्मली अपन कितना मानते हैं, 25 डिग्री के एंगल पे आप क्या लगाते हैं दोस्तों, इंट्रा जो इंट्रावीनस इंजेक्शन कितने डिग्री पे लगाते हैं, 25 डिग्री पे आप क्या लगाते हैं, इंट्रावीनस इंजेक्शन लगाते हैं। रेंज के अंदर कुछ भी हो सकता है, यदि आपको कोई रेंज में यदि क्वेश्चन ऑप्शन आया था तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताएं। नॉर्मली एंगल क्या होता है दोस्तों, 25 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन था antidote of organophosphorus poisoning. Organophosphorus poisoning के लिए एंटीडोट, तो एंटीडोट कौन सा होता है दोस्तों, एट्रोपिन। क्या होता है, एट्रोपिन। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब। ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग का जो एंटीडोट होता है वो क्या होता है दोस्तों, इंजेक्शन एट्रोपिन।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, sub centre cover how many population, जो सब सेंटर है वो कितनी पॉपुलेशन को कवर करता है। तो ऑप्शन एक्चुअल में ऑप्शन क्या थे वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन नॉर्मली अपन बात करते हैं तो तीन हज़ार से पाँच हज़ार की जो पॉपुलेशन होती है उस पर एक सब सेंटर होता है। यानी कितनी जनसंख्या कवर कर रहा है, तीन हज़ार से पाँच हज़ार, ठीक है। और जो बीस हज़ार से तीस हज़ार किस पे करता है दोस्तों, आपकी पीएससी पे, और अस्सी हज़ार से एक लाख बीस हज़ार किस पे करता है, सीएससी पे। तो आपको ध्यान रखना है सब सेंटर कितना होता है दोस्तों, तीन हज़ार से पाँच हज़ार, जिसमें तीन हज़ार जो है आपका हिली एरिया में, पाँच हज़ार आपके प्लेन एरिया में। यहाँ पे जो पीएससी, पीएससी के अंदर बीस हज़ार होता है, तो बीस हज़ार आपका होता है हिली एरिया में और तीस हज़ार होता है प्लेन एरिया के अंदर। ये पॉपुलेशन है। और सीएससी के अंदर जो बात करें तो अस्सी हज़ार जो है हिली एरिया में और प्लेन एरिया के अंदर एक लाख बीस हज़ार की पॉपुलेशन पे क्या होता है दोस्तों, सीएससी। सीएससी ये सीएससी के लिए, ये पीएससी के लिए और ये सब सेंटर के लिए। क्वेश्चन में पूछा गया था सब सेंटर के लिए, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए, तीन हज़ार से पाँच हज़ार की पॉपुलेशन को कवर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, copper T three eighty A life span, यानी जो कॉपर टी थ्री एटी ए है उसकी लाइफ स्पान कितनी होती है, यानी कितने साल के लिए ये रहती है कॉपर टी थ्री एटी। तो दोस्तों सही आंसर क्या है, इसमें ऑप्शन दिए गए आपसे ten years, five years, two years, twenty years. तो आपका सही जवाब जो होगा वो होगा टेन ईयर्स, यानी दस साल के लिए जो है आपकी कॉपर टी थ्री एटी, यानी जो कॉपर टी थ्री एटी है वो आपकी दस साल के लिए होती है, दस साल के लिए, ठीक है, टेन ईयर इसका लाइफ स्पान होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, copper T three seventy five life span. तो कॉपर टी जो थ्री सेवेंटी फाइव लाइफ का जो लाइफ स्पान होता है वो कितना होता है दोस्तों, इसका फाइव ईयर्स। कितना होता है, फाइव ईयर्स। तो यहाँ पे आपने दो क्वेश्चन क्लियर हो गए कि जो कॉपर टी थ्री एटी ए है उसका तो होता है दस साल, और जो कॉपर टी थ्री सेवेंटी फाइव है उसका कितना होता है दोस्तों, पाँच साल इसकी लाइफ स्पान होती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था, body movement away from the mid line, यानी मिड लाइन से यदि बॉडी मूवमेंट को अपन दूर ले जाते हैं, यानी आपने देखा होगा ये कोई मेन है, आदमी है, ठीक है, ये इसके हाथ हो गए, ये इसके पाँव हो गए, तो ये हो गई इसकी मिड लाइन। इस मिड लाइन से यदि आ, कोई भी बॉडी पार्ट्स या को दूर लेके जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं, ठीक है। कोई भी बॉडी मूवमेंट इसे यहाँ से दूर करेंगे, दूर की तरफ लेके जाएंगे हाथ को या किसी को, तो उस कंडीशन को अपन क्या कहेंगे। तो दोस्तों ऑप्शन थे आपके एबडक्शन, एडक्शन, रोटेशन और नन ऑफ the above. तो जो सही आंसर होगा वो होगा दोस्तों क्या होगा, एबडक्शन। यानी जो ये जो मिड लाइन है, इस मिड लाइन से यदि आप जैसे कहीं दूर लेके जाते हैं तो उसको तो अपन बोलते हैं एबडक्शन, और यदि इसके पास में लेके आते हैं तो उसको बोलते हैं एडक्शन, ठीक है। रोटेशन का आप मतलब समझते ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया था कि मिड लाइन से दूर ले जाते हैं उसको क्या कहते हैं, away from the mid line, mid line से दूर लेके जाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, एबडक्शन। याद करने का तरीका, जैसे आपने जोड़ते हैं, जैसे आप मानते हैं जो जैसे जोड़ अपन मानते हैं जोड़ बाकी गुणा भाग, या फिर अपन कह सकते हैं जो सब्सट्रैक्शन करते हैं या ऐड करते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, जैसे ऐड के लिए प्लस का निशान होता है, यानी आपको ऐड कर देना, ऐड कर देना यानी मतलब पास में लेके आना है, ठीक है। यहाँ पे याद करने का तरीका ये है, कि ऐड कर देना मतलब पास लाना है, और दूसरा अपोजिट क्या हो जाएगा इसका अबडक्शन, अबडक्शन मतलब दूर ले जाना। क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि अवे फ्रॉम दी, यानी मिड लाइन से अवे है, दूर है, तो उसको अपन क्या कहेंगे, अबडक्शन कहेंगे। उसके पास में अपन लेके आ रहे हैं तो उसको क्या कहेंगे, एबडक्शन, एडक्शन कहेंगे, ठीक है। इस चीज़ आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है। मिड लाइन है, इस मिड लाइन के यदि आप पास में लाएंगे तो उसको कहेंगे ऐड करना, यानी जोड़ देना, यानी ऐड करना, ऐड करना मतलब पास में लाना। और इसको दूर लेके जाएंगे या अपन जैसे हाथ को पास में लेके आते हैं बॉडी के तो उसको तो कहते हैं एडक्शन, और इसे दूर लेके जाएंगे तो उसको क्या कहेंगे, एबडक्शन। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, अवे फ्रॉम दी, यानी दूर लेके जा रहे हैं मिड लाइन से तो उसको क्या कहेंगे दोस्तों, एबडक्शन कहेंगे। याद करने का तरीका क्या बता दिया, एडक्शन के अंदर क्या लाते हैं, पास में लाते हैं, ऐड कर देना, ऐड कर देना यानी पास में लेके आना। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, question number 52, to calculate EDD in LMP add 9 month and how many days. यानी जब आप ईडीडी कैलकुलेट करते हैं तो जो आपके एलएमपी होती है उसके अंदर आप नाइन्थ मंथ के साथ में कितने डे ऐड करते हैं, इस प्रकार से कोई क्वेश्चन पूछा गया था। एक्चुअल में क्या क्वेश्चन था मुझे नहीं पता है, लेकिन आप लोगों ने जो कमेंट करके मुझे बताया उसके अनुसार मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन था आपका 7 डे, 5 डे, 3 डे और नन ऑफ द अबव। तो दोस्तों आपको पता है कि ईडीडी के अंदर अब जब अपन ईडीडी कैलकुलेट करते हैं तो जो एलएमपी होती है उसके अंदर नाइन्थ मंथ और 7 डे ऐड करते हैं। कितने डे ऐड करते हैं, 7 डेज। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका, to instil ear drops to a small child pull the pinna. यानी जो छोटे बच्चे के अंदर जो अपन ईयर ड्रॉप इंस्टिल करते हैं उसमें जो पिन्ना होता है ये, ठीक है, उस पिन्ना को कैसे पुल करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन ए था फॉरवर्ड करेंगे, ऑप्शन बी था up and back, option C था straight back and option D था डाउन एंड बैक। तो दोस्तों मैंने जब आपको तैयारी करवाई थी Bihar CHO, MP CHO के लिए, तो अपने जो गेस पेपर सोल्व करवाए थे आपको मैंने, तो गेस पेपर जो मैंने आपको करवाए थे उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि जब भी छोटे बच्चे की बात आएगी ईयर ड्रॉप डालने की, तो आपको ध्यान रखना है कि अपन नॉर्मली जब बच्चा गलती करता है, कुछ करता है, तो अपन क्या करते हैं, कान खींचते हैं ना, कैसे खींचते हैं, नीचे की तरफ खींचते हैं। छोटा बच्चा हुआ उसका जब वो बदमाशी करता है, कुछ भी करता है, तो अपन क्या करते हैं, उसका कान नीचे की तरफ पकड़ के खींचते हैं। तो याद रखना है कि 2 साल से जो भी छोटा बच्चा है उसका कान कैसे खींचना है, नीचे की तरफ खींचना है। तो ईयर ड्रॉप कैसे करना है आपको, जब ईयर ड्रॉप इंस्टिल करेंगे तो कान क्या करना है, नीचे की तरफ खींचना है। नीचे की तरफ खींचना मतलब डाउनवर्ड। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, option D, downward and backward. Option D यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं दोस्तों, अपन जल्द ही मैं आपको फोर्थ पार्ट लेके आऊँगा, उसके अंदर बाकी के जो बचे हुए हैं वो क्वेश्चंस भी आपको सोल्व करवाए जाएंगे। बस आपसे मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, जिसको भी क्वेश्चंस याद हो फर्स्ट शिफ्ट के, वो मुझे व्हाट्सअप कर दें।
व्हाट्सअप नंबर है मेरा nine zero two four three zero double seven three eight, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। जिसको भी first shift Bihar CHO के क्वेश्चन याद हो, जो सत्ताईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस का एग्ज़ाम हुआ था, वो मुझे ज़रूर से क्वेश्चन सेंड करें, ताकि आप जब चार चार क्वेश्चन भी सेंड करेंगे, यदि तो जितने लोग सेंड करेंगे उन सबको मिला के पूरा पेपर आपका बन जाएगा, एक सौ बीस क्वेश्चन टोटल हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको मैं पूरा पेपर तैयार कर सकूँ इसलिए आपको क्या करना है, जिसको भी फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन याद हो वो मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पर भेज दे, ताकि आपका पूरा पेपर मैं आपको यहाँ से सोल्व करवा सकूँ। जल्द ही आपका पार्ट फोर आएगा और जल्द ही जो है सेकंड शिफ्ट का पेपर भी मैं आपको सोल्व करवाने वाला हूँ। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपकी जो सी एच ओ एग्ज़ाम है उसके लिए भी इम्पोर्टेंट रहेंगे, इसलिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों को, ताकि सभी को जो है पेपर की इन्फॉर्मेशन मिल सके, क्योंकि सी एच ओ एग्ज़ाम के अंदर पुराने पेपरों से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। जाते जाते यही कहूँगा, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया हो वो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन है, अभी सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको एक घंटे का निशान दिखाई देगा, उस घंटे के निशान को ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं पार्ट फोर अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।